मैं संभाजी भिड़े के बयान की निंदा करता हूं। महात्मा गांधी राष्ट्रपिता है। आज़ादी के इतिहास में उन्हें एक महानायक के रूप में देखा जाता है। ऐसे में महानायक के बारे में ऐसा बयान अनुचित है। संभाजी भिड़े ही नहीं, किसी ने भी इस तरह का वक्तव्य करना नहीं चाहिए।
करोड़ों लोगों के इस तरह के बयान से लोगों में गुस्सा पैदा होना तय है। लोग महात्मा गांधी के खिलाफ बोलना कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। राज्य सरकार उचित कार्रवाई करेगी, चाहे महात्मा गांधी हो या स्वतंत्रता सेनानी सावरकर। हम किसी के भी खिलाफ अनुचित वक्तव्य बर्दाश्त नहीं करेंगे। संभाजी भिड़े गुरुजी का बीजेपी से कोई लेना देना नहीं है। वे अपना खुद का संगठन चलाते हैं। इसे जानबूझकर राजनीतिक रंग देने का कोई कारण नहीं है।
पहिली गोष्ट तर संभाजी भिडे गुरुजींनी जे वक्तव्य केलं आहे त्याचा मी पूर्णपणे निषेध करतो. महात्मा गांधी या देशाचे राष्ट्रपिता आहेत. देशाच्या स्वातंत्र्याच्या इतिहासामध्ये एक महानायक म्हणून त्यांच्याकडे पाहिलं जातं आणि अशा महानायकाबद्दल अशा प्रकारचं वक्तव्य करणं पूर्णपणे अनुचित आहे. माझं स्पष्ट मत आहे की अशा प्रकारचं वक्तव्य भिडे गुरुजींनी करू नये आणि कोणीच करू नये, कारण करोडो करोडो लोकांचा अशा वक्तव्यामुळे निश्चितपणे त्या ठिकाणी लोकांमध्ये एक संताप तयार होतो. लोक महात्मा गांधींच्या विरुद्ध असं बोललेलं कधी सहन करणार नाही आणि या संदर्भात जी उचित कारवाई करायची आहे ती कारवाई राज्य सरकार करेल. महात्मा गांधी असो की स्वातंत्र्यवीर सावरकर असो, कोणाच्याही विरुद्ध बोललेलं आम्ही खपवून घेणार नाही. त्याला असं आहे, संभाजी भिडे गुरुजींचा भाजपशी काही संबंध नाही. ते त्यांची स्वतःची संघटना चालवतात. याला जाणीवपूर्वक राजकीय रंग देण्याचं काही कारण नाही आहे. आणि खरं म्हणजे जसं याचा निषेध करत काँग्रेसचे लोक हे रस्त्यावर उतरतायत, तसंच स्वातंत्र्यवीर सावरकरांबद्दल अतिशय गलिच्छ ज्यावेळेस राहुल गांधी बोलतात त्याचाही निषेध त्यांनी केला पाहिजे. पण ते त्यावेळी मात्र मिंधे होतात आणि म्हणून कुठल्याही परिस्थितीमध्ये महात्मा गांधींचा अपमान सहन केला जाणार नाही.
जिस तरह से कांग्रेस के लोग इस बयान को लेकर सड़कों पर उतर रहे हैं, उसी तरह राहुल गांधी स्वतंत्रता सेनानी सावरकर के बारे में भी अभद्र भाषा में बात, कांग्रेसियों को भी इसका विरोध करना चाहिए। हालांकि उस समय वे मिंदे बन जाते हैं। इसी के साथ ही उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फड़णवीस ने कहा कि महात्मा गांधी का अपमान किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। INBCN news के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।